नेक्स्ट क्वेश्चन, uh, 2015 का सवाल है। It says a remote sensing satellite of Earth revolves in a circular orbit at a height of 0.25 into 10 to the power 6 meter above the surface of Earth. If Earth's radius is given as 6.38 into 10 to the power 6 meter and g is given as 9.8 meter per second square, then orbital speed of satellite क्या होएगी? हमें इसका orbital speed बतानी है और ये चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। नाउ, आ, सवाल है कि ये आपका सैटेलाइट है और ये आपका अर्थ है। सैटेलाइट से अर्थ से एच हाइट की उस पर, this is R E radius of earth, H height पे, uh, यहाँ पे घूम रहा है। डेटा जो दिया हुआ है वो एक बार लिख लेते हैं। एच की वैल्यू है 0.25 into ten to power six metre. इसको हम 250 किलोमीटर भी लिख सकते हैं। रेडियस ऑफ अर्थ अपने को दिया हुआ है दैट इज सिक्स थ्री, ये दिया है अपने को six point three eight into ten to power six metre. इसको हम six three eight hundred, six three eight zero kilometre भी कह सकते हैं, है ना। ये कैलकुलेशन जब इनको ऐड करना होगा तो ये हैंडी होएगा, आसान होएगा, राइट। अपने को ये पता है ऑर्बिटल स्पीड जो है आ, किसी भी सैटेलाइट की वो होती है जी एम बाय आर, राइट। और उसी को, क्योंकि यहाँ पे हमें छोटे जी की वैल्यू दी हुई है, इसी को हम एक और तरीके से लिख सकते हैं कि अगर हम इसको रेडियस ऑफ अर्थ के स्क्वायर से मल्टीप्लाई करें या डिवाइड करें तो ये जो G M by R E square बनेगा वो छोटा जी बन जाता है। तो इसको हम एक और डेटा लिख सकते हैं। So this will be equal to G multiplied by R E square divided by R, और यहाँ पे आर की जो वैल्यू होएगी that will be equal to R E plus H, और इन दोनों को ऐड करके हम आर की वैल्यू लिख सकते हैं। So this will be 0 3 6 6 into ten to the power three metre. ये अपनी आर की वैल्यू हो गई। बस हमें बस ये करने की ज़रूरत है कि इसमें डेटा डाल के कैलकुलेशन करें। कैलकुलेशन गंदी है, तो इसको हम अवॉइड नहीं कर सकते, बट ये सवाल क्योंकि NEET में पूछा हुआ है सो मे बी वो आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि आपको ये कैलकुलेशन करनी आनी चाहिए, राइट। तो उस केस में v की वैल्यू हमने लिखी, ये आ गया g, g की वैल्यू हो गई 9.8 मल्टीप्लाइड बाय आर ई, इसका स्क्वायर, ये हो जाएगा 6.630 into ten to the power six, इसका square divided by R E plus H, यानी कि आर, इसको हम ये लिख सकते हैं, नहीं आर ई तो था ये वाला six point three eight, six point three eight और आर ई प्लस एच को हम लिख सकते हैं six point six three into ten to the power three, इसका अंडर रूट, ऑलराइट। ये तो क्योंकि अंडर रूट में है डायरेक्टली बाहर आ जाएगा, तो इसको हम लिख सकते हैं this will be equal to 6.38 multiplied by ten to the power six और यहाँ पे बचा 9.8 divided by 6.63 into ten to the power three. Right, ये हो गया। नाउ एग्जाम हॉल में अगर ऐसी सिचुएशन में आप फंस जाएं तो क्या करना चाहिए, इस पे बात कर लेते हैं। राइट, नीचे जो आर है ये टेन टू द पावर सिक्स होना चाहिए, ten to the power six, right. ये टेन टू द पावर सिक्स आया, इसका टेन टू द पावर थ्री बाहर निकाल लेते हैं तो ये हो गया six point three eight into ten to the power six divided by ten to the power three, multiply हो गया nine point eight divided by six point six three. अब इसको हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा अंदाज़ा लेने के लिए। सो नाउ इसकी वैल्यू अगर आप देखेंगे तो इसकी वैल्यू 9.8 डिवाइड बाय 6.63 1.11 के आसपास आएगी, 1 से थोड़ी सी ज़्यादा होएगी, 1.11, ये ऊपर लेट से 10 है, नीचे मान लीजिए 7 के आसपास है, तो इसका अंडर रूट 1 से थोड़ा सा ज़्यादा आएगा। और जब वो 1 इससे मल्टीप्लाई होएगा तो इसकी वैल्यू 6.38 से थोड़ा सा 1.1 करके 7 पॉइंट समथिंग कुछ बन जाएगी। सो यहाँ पे अगर एग्जैक्ट कैलकुलेशन हम कर सकते हैं तो एग्जाम हॉल में टाइम कम होता है तो वहाँ पे थोड़ा मुश्किल होएगा, पर अदरवाइज करेंगे तो इसकी एग्जैक्ट वैल्यू 7.77 आती है। पर यहाँ पे अंदाज़ा लेने के लिए 6.38 ये बन गया अपना 6.38 मल्टीप्लाइड बाय 1.1 इंटू टेन टू द पावर थ्री, ये कट के टेन टू द पावर थ्री रह जाएगा, तो इतने किलोमीटर ये मीटर पर सेकेंड अपनी वो स्पीड रह गई। तो 6.38 मल्टीप्लाइड बाय 1.1 ये अप्रॉक्सीमेटली आएगा 7.76 kilometre per second. So based on this हम कह सकते हैं कि option number C 7.76 will be the right answer for this particular problem.